वहीं भारतीय किसान संघ ने 7 अक्टूबर को सचिवालय घेराव का ऐलान कर दिया है अपनी कुछ मांगों को लेकर। किसान संघ से जुड़े लोगों ने आंदोलन के तहत तैयारियों को अंतिम रूप दे दिया है। भारतीय किसान संघ के प्रांत अध्यक्ष ने कहा है कि चित्तौड़ प्रांत के सभी 16 जिलों से भारी तादाद में किसान प्रदर्शन में शामिल होने जा रहे हैं। संभाग अध्यक्ष ने आरोप लगाते हुए कहा कि जब से राजस्थान सरकार बनी है तभी से किसान संघ के किसानों की समस्याओं को लेकर बार बार ज्ञापन दिया गया है। महापड़ाव वार्ता के जरिए सरकार को समस्याओं की जानकारी दी गई है, लेकिन सरकारी उदासीनता के चलते किसानों की समस्याएं वहीं की वहीं हैं। सरकार से लगातार समर्थन मूल्य पर फसलों की खरीद शुरू करने, दूध खरीद का बकाया अनुदान जारी करने, कृषि विद्युत संबंधी समस्याओं सहित किसानों की कई समस्याओं के समाधान के लिए चर्चा की जा रही है, लेकिन कोई परिणाम नहीं निकल रहा। प्रदेश में खरीफ सीजन की फसलों की कटाई शुरू हो गई है। किसान के फसलों को मंडियों में बेचने का सिलसिला शुरू हो गया है। फसलें समर्थन मूल्य से नीचे बिक रही हैं, पर खरीदी शुरू नहीं होने से किसानों को नुकसान हो रहा है। सरकार से सोयाबीन और मूंग की फसल का तत्काल समर्थन मूल्य पर खरीदी की अधिसूचना जारी करने की मांग की गई। भारतीय किसान संघ ने कहा है कि दूध उत्पादक किसानों का मुख्यमंत्री दुग्ध सम्बल योजना के तहत अनुदान दिसंबर महीने से बकाया है। खेत की सिंचाई के लिए बिजली की सप्लाई में भी समस्या आ रही है। भरतपुर के सेवर थाना इलाके के 103 एडी आर्मी यूनिट में जवानों की अग्निशमन सिलेंडर चलाने की ट्रेनिंग दी गई। ट्रेनिंग के दौरान गैस सिलेंडर फटने से एक अग्निवीर जवान गंभीर रूप से घायल भी हो गया। घायल अग्निवीर जवान को लेकर निजी अस्पताल में भर्ती करवाया गया, जहां चिकित्सकों ने जवान को मृत घोषित कर दिया। शव का पोस्टमार्टम जिला आरबीएम अस्पताल की मोर्चरी में करवाया गया। सेवर पुलिस थाने में तैनात एएसआई ने कहा कि गोलपुरा इलाके में 103 एडी आर्मी की बटालियन में आग बुझाने की ट्रेनिंग दी जा रही थी। जवान छोटे गैस सिलेंडर में लगी आग पर काबू पाने की कोशिश कर रहा था। इस दौरान सिलेंडर अचानक फट गया। हादसे में जवान के सीने में गंभीर जख्म हो गए। मृतक अग्निवीर जवान यूपी के कन्नौज जिले के बखरा गांव का निवासी था।
आग बुझाने की सिखलाई दे रहे थे उसको। तो जो सिलेंडर आता है छोटा, वो सिखलाई के दौरान फट गया। फटने से उसके सीने में चोट लगी। सौरभ है।